आज आपन प्रैक्टिस सेट फायू पहुयात प्रैक्टिस सेट फायू चे कोश्चन्स रीड के लिया नंतर तुमचा लक्षा तील की इथे प्रत्यक ट्रैंगल हा राइट एंगल ल्ट्रैंगल आहे कशाउन कड़ाला आपलेला हे करम प्रत्यक ट्रैंगल मदे एक एंगल हा 90 डिगरी चाहे मंजेच आपलेला राइट एंगल ल्ट्रैंगल ड्राइंगल ड्राइंगल करायला शिकाई चाहे आपन पाहिलेला आहे कोंता ही ट्रैंगल ड्राइंगल ड्राइंगल करतास्ताना सरोप्रतम आपन राइट फिगर ड्राइंगल करतास्तों ग्या त्यान अंतर राइट अगल कोठे तैयर जला है या ठीकानी मनुन आपन इते राइट अगल सइमबल दिऊएद square करूएद त्यान अंतर राइट अगल कोणता है? आइङल B आछे मनुन इते आपन B वर्टेक्स दिला यान अंतर सर्वात मत्वाची गोश्ट आपन समझुन गेवयाद पहा या कोश्चन मदे इंटर अंगल ABC लेंद्ध ओप AC is equal to 7.5 cm मेजर ओफ अंगल ABC is equal to 90 degree और लेंद्ध ओप BC is equal to 5.5 cm या कोश्चन मदे जा साइड़ ची लेंध दिले लिये त्याचा कड़ आपन विशेश लक्ष दिला पाईजे जहुआ आपन राइट अंगल दर ट्राइंगल ड्रॉा करतो त्याँआ जा साइड़ ची लेंध दिले लिये त्याचा अब्जर्वेशन आपन पाहिलान दा केला पाईजे कुण कुण त्या साइड़ सी दिले ले ले साइड़ एसे आए आणि साइड़ बी सी आए या दोगा मदे क्वामन लेटर एक तुमाला दिसता है कुणता है यस सी हे लेटर क्वामन दिसता है त्याचे कौमन लेटर आए न बाळाननों ते नहीं मी आपन बेश चा या एंड़ पॉइंट ला दिले पाईजे पहा इथे कौमन लेटर कुठे जे ना राइट आंगल ट्रेंगल काड़ तासता ना या बेश चा एंड़ पॉइंट ला मनुन इथे मी सी लिलेला है आता राहे लेला वर्टेक्स कौनता है ये ते आपन इथे लिला ये से इज हाईपोटेनस बरोबर है मन ये या बेश ला या राइट हैंड साइड ला राइट चा एंड़ पॉइंट ला कौनत लेटर आपन देनार त्या दोन साइडस मदला जे कौन लेटर आहे ते इथे कौन लेटर से आशले मुड़ आपन इथे सी दिलेला है नेम आपन ट्रेंगल से लिला आता मेजर से लिया लेंथ आप एसी किती आहे 7.5 सेंटिमीटर येसी हाइपोटेनस है इथे आपन लिला 7.5 सेंटिमीटर मेजर आफ आएंगल ABC is 90 डिगरी महनुन आपन 90 डिगरी चा सिंबॉल केला आणि लेंथ आप BC is 5.5 सेंटिमीटर BC इथे आहे 5.5 सेंटिमीटर आशा पद्धतिन आपनी रफ फिगर तयार जाली आता आपन काडोयात प्रत्यक्ष फेर फिगर फेर फिगर काड़तास्ताना आपन सरोप्रथम बेस काड़तास्तो बरोवरे मनों पहले आँदा आशा एक डार्क पॉइंट करूं गया आणी 5.5 सेंटिमीटर आपलेला बेस ची लेन दिलेले BC ची आपन काड़ोयात ही स्टार्टिंग लाइन ही थे ठेवले आपन फायू नंतर चा स्मॉल लाइन्स आपन फायू काउंट करूयात 1,2,3,4,5 बरोबर फायू वर मी सेंट पॉइंट ड्रा केला आणी हे दोनी ही पॉइंट मी जॉइंट करूं गयतले आपला बेस तायार जाला यान अंतर आपले आला काड़ाईचा आहे 90 डिगरीचा एंगल 90 डिगरीचा एंगल काड़ना साथी आपन काई यूज करनार प्रोटेक्टर यूज करूना आपन 90 डिगरीचा एंगल ड्रा करूयात या पद्ध तेन आपन प्रोटेक्टर ठेवला 90 डिगरीच बरबर इथे आपन पॉइंट डार करूंगे तला आणी आपन हाँ पॉइंट आने हाँ पॉइंट जॉइंट करूंगे वियात मंजे राइट एंगल या ठेका नी तयार जाला रे आहे त्या मुण किती ही लौंग रे आशला तरी चालतो त्या नंतर आपन काड़तो या ता येसी ची लेंथ येसी किती आहे 7.5 सेंटिमीटर आपन स्केल मदे 7.5 डिस्टन्स पाहून कमपास मदे आपन तेगी हुया पहा मेटल पॉइंट इथे ठेवला 7 नंतर किती स्मॉल लाइन्स में काउंट करतो है 5 स्मॉल लाइन्स बरोबर हे 5 वर पेंसिल चे पॉइंट या येला हावा हे पहा हे बरोबर आपन पहा पेंसिल चे टोखे 5 नंबर चा लाइन्स वर टच जाला पाई जे या नंतर आपन सी हाजो वर्टेक्स आहे तिथे मेटल पॉइंट ठेवून हाजो वर्टिकल रे आहे त्याचा वर आर्क ड्रॉग करूए थे बहा या पद्धतिना हा आर्क आपन ड्रॉग केला या रेला कुठे इंटरसेक्ट करूतो है हाँ या ठीकानी तो पॉइंट ड्रॉग करूँ गया आनी स्केल चा साहिया ने हाँ एंडिंग पॉइंट आने हाँ पॉइंट आपन ड्रॉइंट करूँ गरूँ या अशा पद्धतिना आपला हा राइट आंगल ड्रॉगल इथे तायार जाला रफ फीगर मदे पाउन आपन न या रेसला इथे बी आहे आणि इथे सी वर्टेक्स आहे या नंतर बी आंगल हा राइट आंगल आहे मनूँ सिम्बॉल करूँ या जसे रफ फिगर मदे आपन केला लेंथ आप बी सी ची लेंथ 5.5 सेंटीमीटर आहे आणि लेंथ आप एशी ची लेंथ मन्जे चा हाइपो 7.5 सेंटीमीटर आशा पधतिन आपला हा राइट आंगल आणगल आपन ड्रोगे लेंथ